हेलो दोस्तों, क्या आप जानते हैं कोई भी चीज़ आपके लिए कितनी इनफ है? क्या आप भी बार बार खुद को दूसरों से कंपेयर करते हो और परेशान होते हो? क्या आप जानते हो ज़िंदगी में किन किन चीज़ों का रिस्क नहीं लेना चाहिए और किन किन चीज़ों का रिस्क लेना चाहिए? इस वीडियो में हम ये सब सीखने वाले एक स्टोरी के जरिए। अगर कुछ बेहतरीन सीखना चाहते हो तो वीडियो में अंत तक बने रहिए। चलो शुरू करते हैं। रजत गुप्ता का जन्म 1948 में कोलकाता में हुआ। 18 इयर्स की एज में उनके पेरेंट्स की डेथ हो गई थी, वो ऑर्फन्स हो गए थे। लेकिन वो बहुत ही ब्रिलियंट स्टूडेंट थे। उन्होंने आईआईटी क्रैक किया 15th rank के साथ एंड then MBA किया हार्वर्ड बिजनेस स्कूल से। 1973 में उन्होंने मैकेंसी एंड कंपनी ज्वाइन की, जो उस समय की बहुत बड़ी कंसल्टिंग फर्म थी। जब वो अपने 40s में थे तो वो उस कंपनी के सीईओ बन गए। उसके बाद वो यूएस की 5 बड़ी पब्लिक कंपनीज के बोर्ड ऑफ डायरेक्टर भी थे, जिसमें से एक गोल्डमैन सैक्स था। 2008 तक उनकी नेटवर्थ $100 मिलियन थी, जो कि एक बहुत बड़ा अमाउंट है। 2008 की क्राइसिस के बाद गोल्डमैन सैक्स की हालत बहुत खराब हो गई थी। उस समय वॉरेन बुफेट ने $5 बिलियन इन्वेस्टमेंट का प्लान किया गोल्डमैन सैक्स में। क्योंकि रजत गुप्ता बोर्ड मीटिंग्स के मेंबर थे तो उनको ये बात पता थी। उन्होंने अपनी एक 16 सेकंड्स की कॉल पे राजा रत्नम से बात की और उसी समय राजा रत्नम ने 1,75,000 शेयर्स परचेज कर लिए गोल्डमैन सैक्स के। और जैसे ही वॉरेन बफेट की इन्वेस्टमेंट पब्लिक हुई, गोल्डमैन का शेयर आसमानों तक पहुंच गया। रत्नम ने कुछ ही समय में $1 मिलियन बना लिए। सैक के अकॉर्डिंग गुप्ता ने इनसाइडर ट्रेडिंग की मदद से $17 मिलियन का प्रॉफिट किया। इनसाइडर ट्रेडिंग के जुर्म में उनको 2 साल की जेल हो गई। उनका सारा करियर, सारी रेपुटेशन बिल्कुल खत्म हो गई। दोस्तों, उनके पास बहुत ज़्यादा पैसा था, लेकिन उनको ये सब करने की ज़रूरत नहीं थी। वो चाहते तो अपने $100 मिलियन को इन्वेस्ट करके 10% की एवरेज के हिसाब से भी बहुत ज़्यादा पैसा कमा सकते थे, लेकिन उनको मल्टी मिलियनेयर से बिलियनर होना था, वो भी बहुत कम समय में। अब इस घटना से हमें 4 चीज़ें सीखने को मिलती है। नंबर 1, अगर हमारी एक्सपेक्टेशन बढ़ती रहेगी हमारे रिजल्ट्स के साथ या हमारे गोल्स अचीव करने के साथ, तो हमें कभी भी सेटिस्फेक्शन नहीं मिलेगा। क्योंकि अगर हम एक गोल को अचीव कर लेंगे तो हमें सामने दूसरा गोल दिखाई देगा। हम उस गोल को अचीव करने की खुशी नहीं मनाएंगे, हम दूसरे गोल को अचीव करने की टेंशन में रहेंगे। मेरा एक दोस्त था स्कूल में जो हमेशा टॉप करता था, कभी 80% के साथ तो कभी 90% के साथ, लेकिन वो अपनी पूरी क्लास में सबसे अनसेटिस्फाइड लड़का था, क्योंकि जब उसके 80% मार्क्स आते तो वो 90% एक्सपेक्ट करता, एंड जब उसके 90% मार्क्स आते तो वो 95% एक्सपेक्ट करता।
दोस्तों, taste of more is very dangerous. More money, more power, more fame. दोस्तों, एक थंब रूल समझ लेते हैं, happiness is equal to results minus expectation. अगर आपकी एक्सपेक्टेशन ज़्यादा है आपके रिजल्ट से तो आपकी हैप्पीनेस हमेशा नेगेटिव रहेगी, आप कभी खुश नहीं रह पाओगे। Number 2, social comparison is the problem. दोस्तों, अपने आप को दूसरों से कंपेयर करना सबसे बड़ी प्रॉब्लम है और इस प्रॉब्लम को 90% लोग फेस करते हैं, क्योंकि हमें बचपन से यही सिखाया गया है कि उसको देखो वो कितना अच्छा कर रहा है, शर्मा जी के बेटे को देखो उसके कितने मार्क्स हैं। हमें कभी नहीं बताया जाता कि हमें खुद को कैसे इम्प्रूव करना है, हमें बताया जाता है कि दूसरा कितना अच्छा कर रहा है। जब भी हम खुद को अपने से बड़े इंसान के साथ कंपेयर करते हैं तो हम खुद को नीचा दिखाते हैं, हम खुद को वीक साबित करते हैं और हमारे एक्चुअल गोल्स पे हमारा फोकस नहीं रहता, क्योंकि हमारा सारा फोकस दूसरे लोगों पे है। रजत गुप्ता ने भी यही किया। अगर वो अपने आप को बड़े लोगों के साथ, बिलियनियर्स के साथ कंपेयर ना करते तो शायद वो जेल में न जाते और अच्छी जिंदगी जी रहे होते। दोस्तों, सोशल कंपैरिजन का कोई एंड नहीं है। अगर आप एक इंसान के बराबर हो भी जाते हो तो उससे बड़ा कोई इंसान मिल जाएगा, अगर आप उसके बराबर हो जाते हो तो उससे बड़ा कोई तीसरा इंसान मिल जाएगा। अगर आपको खुद को कंपेयर करना ही है तो अपने आप से करो, अपने पास्ट से करो। आप देखो कि मैं पास्ट में कैसा था और अब मैंने खुद को कितना इम्प्रूव कर लिया है और मैं आगे कितना इम्प्रूव करने वाला हूँ। Number 3, enough is not too little. दोस्तों, कुछ लोग सोचते हैं कि इनफ का मतलब होगा अपॉर्चुनिटी एट पोटेंशियल्स को छोड़ देना, लेकिन ऐसा नहीं है। इनफ का मतलब है कि आपको यह एहसास हो जाना कि insatiable appetite for more will push you to the point of regret. दोस्तों, आपको इनफ को समझना बहुत जरूरी है। नंबर 4, दोस्तों कुछ चीजें ऐसी होती है जिन्हें आपको कभी भी दाव पे नहीं लगाना चाहिए। फॉर एग्जाम्पल आपकी freedom, family and friends, happiness. दोस्तों, महाभारत में युधिष्ठिर ने भी यही गलती की थी। उन्होंने रिस्क एपेटाइट को ना समझते हुए अपनी फैमिली को, अपनी वाइफ को द्यूत के गेम में दाव पे लगा दिया था और हार गए थे, जिसकी सजा उनके साथ साथ उनकी फैमिली और उनकी पूरी प्रजा को भुगतनी पड़ी थी। Conclusion, enough is enough. मैंने ये सभी बातें the psychology of money book से बताई है। दोस्तों, अगर आपको जानना है कि पैसे के लिए इंसान की साइकोलॉजी कैसी है और कैसे वो रिएक्ट करता है, किस तरीके के डिसीजन लेता है, तो मैं मानता हूं कि आपको ये बुक जरूर पढ़नी चाहिए। बहुत ही इंटरेस्टिंग बुक है और बहुत ही ग्रेट लेसन्स इसके अंदर दिए हुए हैं। उम्मीद करता हूं दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए। दोस्तों, मिलते हैं किसी और वीडियो में।